आज स्पाइसी फूडी में बन रही है फिलकुर मार्केट स्टाल आइस्क्रीम स्पाइसी फूडी में आपका बहुत बहुत स्वागत है इस वीडियो को आप पूरा देखे सभी आपको सही ट्रिक पता चलेगी करमे में सभी को ठंडा खाना पसंद होता है आज हम बनाएंगे बच्चों को बहुत पसंद आने वाली चोकलेट आइस्क्रीम मैंने यहां 500 ml मिल्क ले लिया है यह मिल्क को हम दो बर्तन में आजाजा कर लेंगे एक बर्तन में जो मिल्क है उसमें हम 6 सेबल स्पून शुगर डालेंगे और उसको पकाने के लिए रख देंगे और जब तक ए मिल्क गाधा नहीं हो जाता तब तक उसको चलाते जाए देखो हमारे मिल्क की कंसिस्टनसी परफेक्ट हो गई है अब उसको साइड में रख देंगे अब जो हमारा दूसरा आधा मिल्क है उसमें सब पाउडर मिला लेंगे और उसको पकाने के लिए रख देंगे जब तक ए मिल्क भी गाधा नहीं हो जाता तब तक उसको भी चलाते जाए अब हमारा मिल्क गाधा हो गया है अब हम शुगर वाला और पाउडर वाला दोनों मिल्क को मिला लेंगे अब हमें ये मिल्क को चन्नी में चान लेना है और बाद में एक कंटेनर में डाल कर उसे डिप फ्रिज में 4-5 गंटे के लिए रख देंगे चार से 5 गंटे के बाद हैंड विसकर से बिट करना है उसमें हम चोकलेट फ्लेवर का एसेंस भी डालेंगे हैंड विसकर से बिट करने के बाद हमारी आईस्क्रीम की कंसिस्टनसी ऐसी हो जाएगी हैंड विसकर से बाद हैंड विसक्रीम की कर दो सल्थ्टा कि माद के इा है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो मुखंग कर दो कर दो अग्षित मनचे जो एक चाहिए प्रूब।ेट नहान हो प्रूब।े प्रूब।ेगा प्रूब।े성 ठीत प्रूब। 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 अजित प्रूब। जाव हमारा चोकलेट फ्लेवर का आइस्ट्रीम रेडि हो गया है कितना बढ़िया कलर आया है और कितना बढ़िया तेश्ट आप जरूर ट्राइ करके देखना एसी नहीं नहीं रेसी पिछानने के लिए मेरी चैनल को सब्सक्रेब करो और हाग, कमेंट, शेर और लाइक करना मदूलना